keibul lamjao national park जो है वो हमारे इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में जो मणिपुर स्टेट है वहाँ पर लोकेटेड है। Keibul Lamjao national park Loktak lake जो फ्रेश वाटर लेक है और मणिपुर स्टेट में ही लोकेटेड है, उसी का इंटीग्रल पार्ट है। keibul lamjao national park में बहुत सारी डियर की बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती है, जिसमें से एक इम्पोर्टेंट स्पीसीज है जिसके बारे में brow antlered deer, okay, brow antlered deer जिसको sangai deer के नाम से भी जानते हैं। मणिपुर जो स्टेट है वहाँ पर इसको डांसिंग डियर के नाम से भी जानते हैं और मणिपुर स्टेट की जो डांसिंग ट्रेडिशन है, ऐसा बोलते हैं कि उनका इंस्पिरेशन उनको इसी डियर से मिलता है। ये जो ब्रो एंटलर डियर है इसको पहले एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन बाद में ये पाया गया कि जो keibul lamjao national park है वहाँ पर इसकी कुछ पॉपुलेशन पाई जाती है और फिर इनको यहाँ पर प्रिजर्व एंड प्रोटेक्ट किया गया। keibul lamjao national park से रिलेटेड अदर फैक्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फ्यूमडीज पाई जाती हैं, इसीलिए पूरे वर्ल्ड में ओनली फ्लोटिंग national park के रूप में भी जानते हैं keibul lamjao national park को। ये फ्यूमडीज क्या होती हैं? फ्यूमडीज जो हैं वो यहाँ पर जो भी डिग्रेडेड मींस ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो होता है वो फ्लोटिंग स्टेज में पाया जाता है। डिकम्पोज्ड प्लांट मटेरियल जो है वो यहाँ पर इस तरीके से एक तरीके से फ्लोटिंग स्टेज में पाया जाता है, जिसको फ्यूमडीज के नाम से जानते हैं। तो ये basic facts keibul lamjao national park से रिलेटेड जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है।